तो गाइस मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस अपनी बात को हम लोग सबसे पहले भाई सैटरडे नाइट्स मेन इवेंट से। तो भाई डब्ल्यू ने अनाउंस कर दिया सैटरडे नाइट्स मेन इवेंट को। अभी पिछले कुछ टाइम से हम लोग रंबलिंग सुन रहे थे, रूमर्स थी कि भाई हो सकता है डब्ल्यू वापस लेके आ सकती है इसको, एंड डब्ल्यू ने भाई इसको ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है। वीडियो आपको मिल जाएगी भाई इसकी यूट्यूब पे, ट्विटर पे, इंस्टा पे, हर जगह डब्ल्यू ने पोस्ट कर दिया, आप जाके देखो। काफी नॉस्टैल्जिक वीडियो प्रोमो है यहाँ पे, बहुत मेजर स्टार्स फीचर करे हैं, Roman Reigns, Cody Rhodes, CM Punk, Drew McIntyre, Liv Morgan, Rhea Ripley, बहुत मेजर टैलेंट्स एंड वीडियो भाई काफी नॉस्टैल्जिक है। वो वॉइस जो पीछे से आ रही है ना भाई, वही काफी है सुनने में, आप जाके एक बार सुनना, आपको मजा आ जाएगा। यहाँ पे पोस्टर में इन्होंने किसको किसको फीचर करा है, तो भाई कोडी रोड्स है बीच में बिल्कुल centre of attraction, Roman Reigns है, बियांका ब्लेयर है, लिव मॉर्गन है एंड सेथ रॉलिंस है। तो भाई ये लोग एडवर्टाइज्ड हैं, ये लोग हैं पोस्टर पे। Saturday nights main event announce हो चुका है भाई एंड ये पहला एपिसोड जो इसका होने वाला है वो होने वाला है दिसंबर चौदह को एंड ये एनबीसी पे साथ में पीकॉक नेटवर्क पे हो जाएगा एयर। अब बात है यहाँ पे कि आप लोग कैसे देख पाओगे, तो भाई आप लोग नहीं देख पाओगे, मैं <laughs> बताऊंगा आपको कि क्या हुआ क्या नहीं, तो उसके लिए आपको चैनल पे रहना पड़ेगा। बाकी यहाँ पे Roman Reigns एडवर्टाइज्ड हैं, सो I believe कि Roman Reigns होने वाले हैं, कोडी भी होने वाले हैं I think, दोनों एडवर्टाइज हैं। तो same goes with Seth freaking Rollins. By the way Rollins अभी ऑफ पे, लेकिन यहाँ के लिए एडवर्टाइज किए जा चुके हैं, इसका मतलब सिंपल है कि रॉलिंस भी आपको वापस आते हुए देखने को मिलेंगे। इस टाइम तक तो वो आ ही जाने वाले हैं। तो लॉन्ग आइलैंड से होने वाला है न्यूयॉर्क से दिसंबर चौदह को Saturday nights main event and ये एयर होगा एनबीसी एंड पीकॉक पे। ये है breaking news, Cody Rhodes and Roman Reigns and Seth Rollins तीनों ही एडवर्टाइज्ड हैं। सो let's see भाई क्या होता है, जाके आप वीडियो पैकेज देखना जरूर से डब्ल्यू का सोशल हैंडल्स पे। बाकी गाइस यहाँ पे तो Roman Reigns को एडवर्टाइज कर दिया गया, क्या अगले प्रीमियम लाइव इवेंट में रोमन अपीयर होने वाले हैं? अगले से मेरा मतलब Bad Blood नहीं है, उसके लिए तो एडवर्टाइज हो गए, मैच भी कंफर्म हो गया। उसके अगले की मैं बात कर रहा हूँ यानी कि क्राउन जूल 2024 की, क्या वहां पे Roman Reigns अपीयर होने वाले हैं? तो भाई इसका आंसर है यस, मोस्ट लाइकली रोमन वहां पे कंपीट करेंगे। डेव मेल्जर कमेंट करते हैं, कहते हैं कि अभी आज के हिसाब से तो भाई डब्ल्यू डब्ल्यू रोमन को प्लान्स में रख रही है क्राउन जूल के लिए, सऊदी में अपीयर होंगे रोमन, वहां पे कंपीट करेंगे। एंड सऊदी के साथ भाई डील भी काफी मैसिव है, तो बनता भी है रोमन का वहां पे अपीयर होना, बनता भी है रोमन का वहां पे कंपीट करना। तो इसका मतलब क्या है भाई, Roman Reigns Bad Blood में कंपीट करेंगे, क्राउन जूल में कंपीट करेंगे, वॉर गेम्स में कंपीट करेंगे, उसके बाद सैटरडे नाइट्स मेन इवेंट में, रॉयल रंबल में, एलिमिनेशन चेंबर का मैं नहीं कह सकता, रेसलमेनिया में तो करेंगे ही करेंगे। बीच में अगर कोई स्पेशल स्मैकडाउन हो गया या फिर कुछ और हो गया तो वहां पे भी रोमन आपको कंपीट करते हुए दिखेंगे। एंड इस दौरान बीच में तो भाई वो प्रोमोज के लिए एंड बाकी सारी चीज़ों के लिए अपीयर होते ही रहेंगे, वो तो सिंपल सी बात है। तो ऐसे में अभी आने वाले जितने भी प्रीमियम लाइव इवेंट्स है भाई इस साल, उसमें Roman Reigns होने वाले हैं, कंपीट करने वाले हैं। क्राउन जूल के चांसेस हैं बहुत हैवी, अभी मतलब कंफर्म नहीं है, चांसेस हैं ऐसा कहना मेल्टजर का। तो वहां पे अगर रोमन कंपीट करेंगे तो आपके अकॉर्डिंग कौन होना चाहिए जो कि रोमन को फेस करेगा? मेरे अकॉर्डिंग भाई सिंगल्स मैच होगा, या तो सोलो सिकोआ नहीं तो जेकब फाटू के अगेंस्ट, इतना मुझे लगता है। बाकी आपको क्या लगता है भाई, आप लोग अपने गेसेस कमेंट्स के अंदर डाल सकते हो जरूर से। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Armando Alejandro को लेकर। तो भाई Armando Alejandro WWE के साथ साइन कर चुके हैं, मैंने आपको बताया एक लेजेंड्स वाली डील के अंदर आ चुके हैं। अब ऐसे में इन्होंने इस चीज़ के ऊपर रिएक्ट करते हुए एक ट्वीट करा एंड ट्वीट क्या करते हैं, लिखते हैं I am happy to announce that I have signed a five year legends nostalgia contract with WWE for special appearances and merchandising including action figures, video games and more. कहते हैं great to be back in the fold with them. अब यहाँ पे इसको कोट करके टीज करते हैं Zilla Fatu अपनी अलायंस Armando Estrada Alejandro के साथ में कोट करके वही आईबॉल्स वाली इमोजी। एक तो ये समोअन्स या नोआ फैमिली वाले लोग बोलते बड़ा कम है भाई, रॉक नहीं जितना कुछ बोला सब बोल दिया, उसके बाद रोमन ने बोला, बाकी तो बड़ा कम ही बोलते हैं लोग। चाहे आप जेकब फाटू को देख लो, चाहे आप Zilla Fatu को देख लो, टामा टोंगा को जरा देखो, थोड़ा सा वो अलग लीनियस में जाएंगे, लेकिन टामा टोंगा को देखो तो वो भाई किरकिर किरकिर करते रहते हैं, पता नहीं क्यों। और टांगा लोआ को तो बोलने की नीड ही नहीं है भाई, वो तो वैसे ही गोट है, बोलेंगे तो पता नहीं भाई हो सकता है रोमन और रॉक को भी आउटसाइन कर दें, तो इसलिए टांगा लोआ को बोलने की उतनी नीड है ही नहीं। तो ऐसे में भाई Zilla Fatu कुछ बोलते नहीं है, सिंपली आई बॉल्स की इमोजी के साथ में रिएक्ट करते हैं एंड दिखाते हैं कि शायद वो मे बी अलाइन हो सकते हैं आगे जाके Armando Alejandro के साथ। तो क्या लगता है आपको भाई, कमेंट करके आप लोग बता सकते हो। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Bad Blood को लेकर। तो भाई Bad Blood के बेटिंग ऑड्स को लेकर अपडेट निकल के सामने आई है। Bad Blood की ऑड्स मैं आपको बता देता हूँ, ये पहली ऑड है भाई Bad Blood के लिए, काफी करीब आ चुका है ये वाला इवेंट भी भाई, जल्दी जल्दी इवेंट्स आ रहे हैं तो जरा देख लेते हैं भाई इसके लिए क्या ऑड्स है क्या नहीं। हेल इन अ सेल मैच अपना सीएम पंक मैकेंटायर का कंफर्म नहीं है कि मेन इवेंट होगा या फिर नहीं, अभी कंफ्यूजन है, लेकिन ये वाला मैच जो है भाई शायद फेवर करते हुए दिख रहा है बेटिंग ऑड्स में सीएम पंक को, एटलीस्ट अभी अभी मैं शायद बोल रहा हूँ because बाद में ये चेंज हो सकता है मुझे लगता है। सीएम पंक माइनस थाउजेंड के ऑड्स के साथ में फेवरेट है भाई इस मैच को जीतने के लिए। वहीं मैकेंटायर अंडरडॉग है प्लस फाइव फिफ्टी के ऑड्स के साथ में। इस मैच को मैकेंटायर हारेंगे, हेल इन अ सेल मैच को मैकेंटायर हारेंगे ऐसा बताया जा रहा है एंड इसी मैच के साथ में इनकी फ्यूड भी खत्म हो जाएगी। इसके बाद सिंगल्स मैच है Damian Priest and Finn Balor का एंड यहाँ पे डैमियन प्रीस्ट भाई फेवरेट है मैच को जीतने के लिए माइनस टू थाउजेंड की ऑड्स से प्रीस्ट के लिए। वही फिन बैलर भाई प्लस सेवन हंड्रेड के ऑड्स के साथ में। Then अपना मैच है भाई Cody Rhodes and Roman Reigns versus Bloodline का। बाय the way यहाँ पे भाई रिया रिप्ली एंड लिव मॉर्गन का मैच नहीं है, तो Cody Rhodes एंड रोमन को यहाँ पे ऑड्स फेवर कर रही है, काफी हैवी फेवर कर रही है भाई, माइनस थ्री थाउजेंड के ऑड्स है। उधर सामने नई ब्लड लाइन है भाई अपनी प्लस नाइन हंड्रेड के ऑड्स के साथ में, यानी कि सोलो सिकोआ एंड जेकब फाटू। तो यहाँ पे भाई Roman Reigns है, एक तो अकेले खुद ही रोमन काफी है, then उसके बाद Cody Rhodes एंड ये दोनों साथ में आ चुके हैं भाई, तो इनका हारना काफी मुश्किल है, लेकिन हो सकता है मे बी कि यहाँ पे जो है भाई ये बेटिंग ऑड्स गलत हो जाए इस वाले मैच के लिए, because WWE आगे किसी भी डायरेक्शन में जा सकती है। ये वाली स्टोरी लाइन काफी अनप्रेडिक्टेबल सी है, तो कुछ कह नहीं सकते भाई क्या होगा क्या नहीं। अभी के अकॉर्डिंग ये कुछ अपडेट है भाई Bad Blood के ऑड्स को लेके। रिया रिप्ली एंड लिव मॉर्गन की ऑड्स अभी निकल के सामने नहीं आई है, आएगी तो मैं आपको बता दूंगा। बाय the way अगर आपको मेरी आवाज़ थोड़ी फंसी हुई लगे या फिर भारी लगे तो समझ जाना भाई थोड़ा कोल्ड है, ठीक है, बस उसका ही असर है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में। तो भाई न्यू ब्लड लाइन को क्रिटिसाइज किया गया, हमेशा की तरह भाई इनके साथ बेचारों के साथ यही होता है यार, ये बेचारे स्ट्रगल कर रहे हैं कि धीरे धीरे अपना प्लेस बनाए, लेकिन कोई ना कोई आके क्रिटिसाइज कर ही देता है। अभी किसने क्रिटिसाइज करा भाई, तो कॉनन ने कीप इन it hundred podcast में क्रिटिसाइज करा है किसको? तो भाई न्यू ब्लड लाइन को, स्पेशली जेकब फाटू को छोड़ के सबको क्रिटिसाइज कर दिया इन्होंने। कहते हैं कि डब्ल्यू डब्ल्यू ना भाई फेल हो चुकी है, फेल हो चुकी है इनको बुक करने में। आप देखो इनके पास टैग टीम चैंपियनशिप से स्टिल इसके बावजूद भी वो उस तरीके से डोमिनेट नहीं कर पा रहे हैं जितना शायद इनको करना चाहिए था। अब ये किस तरीके से बात कर रहे हैं, ये कहते हैं कि पुरानी वाली ब्लड लाइन के तो आसपास भी नहीं है, तो इनको अगर उस तरीके से बुक करना था तो इनको कहीं ना कहीं अभी तक अपना ट्रिगर पुल कर लेना था, बिकॉज अभी तक ये चीज़ होते हुए दिख नहीं रही है। कहते हैं कि जेकब फाटू के बुकिंग में डब्ल्यू डब्ल्यू ने काफ़ी एफर्ट्स डाले एंड वो क्लियरली विजिबल है एंड वो एक बहुत अच्छी चीज़ है। तो एक सोल सुपरस्टार अगर कोई है भाई इस पूरी फैक्शन के अंदर न्यू ब्लड लाइन में, तो वो जेकब फाटू ही है। बाकी तो भाई किसी के साथ कुछ खास हो नहीं रहा है। इनके अकॉर्डिंग जो न्यू ब्लड लाइन है वो थ्रेटनिंग नहीं है। इनके अकॉर्डिंग टामा टोंगा टांगा लोआ सोलो सिकोआ थ्रेटनिंग नहीं है। देखो भाई मुझे सोलो सिकोआ टामा टोंगा से फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन टांगा लोआ की डिसरिस्पेक्ट हम लोग नहीं सहेंगे भाई। तो ये कॉनन को थोड़ा समझना चाहिए कि इंडियन फैंस टांगा लोआ के बहुत बड़े वाले फैन हैं, तो प्लीज़ टांगा लोआ के अगेंस्ट ना बोला जाए। तो ऐसे में भाई सोलो सिकोआ टामा टोंगा टांगा लोआ के बारे में कहते हैं कि इनको डब्ल्यू डब्ल्यू ने खराब बुक करा है एंड शायद ये अभी ज़्यादा डोमिनेटिंग है नहीं और इससे डोमिनेटिंग बुक किए जा सकते थे। जेकब फाटू के साथ चीज़ें अच्छी है एंड कहते हैं कि अगर ऐसे ही चलती रही चीज़ें तो ये बिल्कुल भी सीरियस नहीं लेने वाले न्यू ब्लड लाइन को एक्सेप्ट जेकब फाटू। तो जेकब फाटू के लिए एक सॉफ्ट कॉर्नर है कहीं ना कहीं कोनन के दिमाग दिल के अंदर। अब पता नहीं भाई इसके पीछे का क्या रीजन है, क्या वो कुछ एक्स्ट्रा ही स्पेशल देख रहे हैं या फिर डब्ल्यू डब्ल्यू ने कुछ खास ही करिश्मा कर दिया है। फिलहाल भाई इस वीडियो के लिए बस यही सारी अपडेट्स है। आई होप आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिली हो तो वीडियो को लाइक करना भाई, शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी सही डब्ल्यू डब्ल्यू की news updates time to time जानने को मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट सॉफ्टवेयर काफी इंटरेस्टिंग वीडियो में।